Hello everyone, welcome to FOUNDATION CLASSES BY AMIT. आप यहाँ पे डेट को देखिए, 12/9/2023, यानी कि आपकी आज की डेट। तो आज की डेट में KVS ने एक लेटेस्ट नोटिस जारी किया है, यानी कि केंद्रीय विद्यालय संगठन ने एक लेटेस्ट नोटिस जारी किया है। ये नोटिस मैंने जो ऑफिशियल वेबसाइट है KVS की वहाँ से डाउनलोड किया है, तो आप इसको फेक मत समझना, ये रियल नोटिस है, ठीक है। और यहाँ पे बात की गई है आपके KVS के बारे में, जो आपकी KVS की वैकेंसीज आई हुई थी उनके बारे में, और आपके जो B.Ed कैंडिडेट हैं उनसे रिलेटेड न्यूज़ है। तो क्या न्यूज़ है, चलिए डिस्कस करते हैं। देखिए, आपको अच्छे से पता है 16/2022 एडवर्टाइजमेंट के नाम से आपकी KVS की PRT की वैकेंसीज निकली थी, जिसके अंदर जो आपके B.Ed कैंडिडेट हैं उनको भी अप्लाई करने के लिए बोला गया था। लेकिन यहाँ पे ये बता दिया गया था कि उनका जो सिलेक्शन होगा ना, यानी कि जो इंटरव्यू या जो मेरिट लिस्ट आएगी, उनका जो सिलेक्शन होगा वो आपके जो माननीय सुप्रीम कोर्ट है उसके डिसीजन के अकॉर्डिंग होगा। क्यों? क्योंकि आपको अच्छे से पता है आपका B.Ed वर्सेस आपका जेबीटी का केस चला हुआ था, तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग था। तो ये बात यहाँ पे आपको बोली गई थी, आपको पता है इस बारे में। उसके बाद क्या हुआ, 11/8/2023 को जो आपका एनसीटी का नोटिस था, जो उन्होंने छब्बीस अट्ठाईस छः दो हज़ार अठारह को जारी किया था, उसको कैंसिल कर दिया और जो B.Ed वाले बच्चे हैं उनको PRT से बाहर कर दिया था। जो B.Ed के कैंडिडेट हैं उनको PRT से बाहर कर दिया था। इस बारे में आपको अच्छे से पता है। अब उसके बाद क्या हुआ वो सुनिए आप। In the above, numerous representations have been received from the candidates to consider their qualification of 2-year diploma, stating that they have both the qualification of diploma and B.Ed, but have filled the qualification of B.Ed in the online application form. यानी कि उनके पास काफ़ी क्या है, मेल्स आए, जो रिप्रेजेंटेशंस हैं वो रिसीव की किसने, KVS ने। और वहाँ पर जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने बताया कि जब उन्होंने फॉर्म फिल किया था ना, उस समय उनके पास B.Ed भी थी और डिप्लोमा भी था, लेकिन उन्होंने जो फॉर्म फिल किया था उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ B.Ed की क्वालिफिकेशन को फिल किया था, उन्होंने डिप्लोमा फिल नहीं किया, क्योंकि उन्हें ये लगता था कि B.Ed अलाउ रहेगी, लेकिन अब B.Ed को कर दिया बाहर। इसलिए इस तरह की जो रिप्रेजेंटेशंस हैं वो KVS के पास काफ़ी मात्रा में गई थी, तो इसलिए KVS ने ये डिसीजन लिया है। और KVS ने क्या बोला है कि जिन बच्चों के पास दोनों है ना, जिन कैंडिडेट के पास B.Ed और डिप्लोमा जिन्होंने दोनों कर रखा है, उनके लिए हम ऑनलाइन जो पोर्टल है, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, उसको दोबारा से रीओपन कर रहे हैं। और वो रीओपन रहेगा आपका 13/9/2023 से लेकर 17/9/2023 तक, यानी 4 से 5 दिन तक आपका ओपन रहेगा। और यहाँ पे वो क्या कर पाएंगे, जिन्होंने अपने एप्लीकेशन फॉर्म में B.Ed की क्वालिफिकेशन फिल की थी ना, वो अब डिप्लोमा की जो क्वालिफिकेशन है उसको फिल कर देंगे। यानी कि ये उन बच्चों के लिए कर रखा है जिन्होंने B.Ed और डिप्लोमा दोनों कर रखा है और क्वालिफिकेशन उन्होंने B.Ed फिल कर दी थी। तो अब उनको बोला गया है कि आप डिप्लोमा फिल कर दीजिए। क्यों? क्योंकि B.Ed वाले तो बाहर हो गए, तो उनको मौका दिया गया है कि जिन्होंने डिप्लोमा फिल नहीं किया था वो अपना डिप्लोमा फिल कर दें। ये चीज़ उनको बोली गई है। और साथ में एक डेट और दी गई है।
कि जो उन्होंने डिप्लोमा प्राप्त किया है ना, ये 26/12/2022 से पहले का होना चाहिए। यानी कि हो सकता है कुछ लोगों का डिप्लोमा अभी पूरा हुआ हो और वो भी इस फॉर्म को फिल कर दें। तो ये बताया गया है कि 26/12/2022 डेट से पहले पहले जिनका डिप्लोमा फिल हो चुका था ना, यानी कंप्लीट हो चुका था जिनका डिप्लोमा, वो ही इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो सिर्फ इसके अंदर इतना ही बताया गया है, आप अच्छे से समझ गए होंगे। इनकी बीएड वाले आपके बाहर हैं, लेकिन सिर्फ उनको मौका दिया जा रहा है जिन्होंने अपने फॉर्म के अंदर डिप्लोमा को फिल नहीं किया था, जबकि उनके पास डिप्लोमा की जो सर्टिफिकेट है वो पास थी, लेकिन उन्होंने फिल नहीं की थी। तो सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के लिए ये एप्लीकेशन फॉर्म फिर से रीओपन किए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखना, ये आपकी लेटेस्ट न्यूज़ है, आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो सेशन में इतना ही, thank you.